2024 Lok Sabha चुनाव से पहले विपक्षी एकजुटता या फिर Lalu Nitish की जोड़ी भाजपा के लिए कितनी बड़ी मुसीबत है, इस बात को एक सर्वे रिपोर्ट से समझा जा सकता है। सर्वे में बेहद ही चौंकाने वाले रिपोर्ट सामने आए हैं जो भाजपा के लिए बड़ी मुसीबत के तौर पर देखी जा रही है। दरअसल 2024 के चुनाव में आठ महीने के आसपास अभी वक्त बचा है, लेकिन एनडीए हो या फिर इंडिया, दोनों गठबंधन की ओर से जीत का दावा किया जा रहा है। एक दूसरे को परास्त करने की बात कही जा रही है। बिहार में nitish kumar और lalu yadav एकजुट हैं। इनका दावा है कि बिहार में bjp का सुपड़ा इस बार साफ हो जाएगा। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या नीतीश, Lalu और उनके सहयोगी मिलकर वाकई में 2024 चुनाव में एनडीए का गणित बिगाड़ देंगे? ईटीजी के साथ किए गए टाइम्स now Navbharat के सर्वे बेहद ही चौंकाने वाले खुलासे कर रहे हैं। दरअसल सर्वे कराया गया है कि अगर आज Lok Sabha चुनाव होते हैं तो इंडिया और एनडीए गठबंधन को बिहार में कितने सीटें मिलेगी। इसमें एनडीए को 22 से 24 सीटें मिलने का अनुमान लगाया गया है। वही बात अगर nitish kumar lalu yadav की जोड़ी या फिर इंडिया गठबंधन की कर ली जाए तो 16 से 18 सीट मिलने का अनुमान है। टाइम्स now Navbharat के सर्वे की माने तो एनडीए को वोट प्रतिशत में 2019 के मुकाबले इस बार काफ़ी नुकसान झेलना पड़ सकता है। हालांकि वो सरकार तीसरी बार भी बना लेगी, ऐसा अनुमान है। सर्वे में एनडीए को बयालीस दशमलव साठ प्रतिशत वोट, वहीं इंडिया को चालीस दशमलव बीस फीसदी वोट मिलने का अनुमान जो है वो लगाया गया है। यानी कि अगर इस वक्त बिहार में Lok Sabha का चुनाव होता है तो 40 में से 16 से 18 सीटें इंडिया गठबंधन को मिलेगी और 22 से 24 सीटें एनडीए गठबंधन को। यानी कि किसी भी हाल में nitish kumar का जाना भारतीय जनता पार्टी को बड़ा नुकसान होता दिख रहा है। बेशक भाजपा के नेता यह कहते हो कि nitish kumar के पास कोई वोट नहीं है, लेकिन 24 से पहले विपक्षी गोलबंदी, nitish kumar का जाना इस ओर इशारा कर रहा है कि nitish kumar भाजपा के लिए कितने बड़े पूंजी के तौर पर थे, जो अब नहीं है। और यही बड़ी वजह है जो पिछली बार उसी गठबंधन ने 40 में से उनचालीस सीटें जीती थी, लेकिन इस बार 20 पर आ गई है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। हालांकि विपक्षी दलों का दावा है कि बिहार में यानी एनडीए गठबंधन 15 सीटें भी पार कर ले तो एक बड़ी बात होगी, यानी 15 सीट भी भाजपा और एनडीए गठबंधन को इस बार बिहार की चालीसों सीट में से नहीं मिलने जा रही है। हालांकि जो सर्वे रिपोर्ट आए हैं वो भी बेहद चौंकाने वाले हैं, भाजपा के लिए चिंताजनक है। narendramodi भी इसको लेकर अलग से रणनीति बना रहे हैं, क्योंकि अब सर्वे रिपोर्ट में कहा जा रहा है कि 22 से 24 सीटें भाजपा और एनडीए गठबंधन को मिल जाए तो एक बड़ी बात होगी। वहीं अगर इंडिया गठबंधन की बात कर ली जाए तो 16 से 18 सीटें इंडिया गठबंधन को मिलता हुआ दिख रहा है। बहरहाल आप क्या सोचते हैं, क्या वाकई में एनडीए इंडिया के मुकाबले बेहद कमजोर स्थिति में है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में रखें। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए। कर दीजिए।